Hello students, good evening. मैं Poonam Tiwari आप सभी स्टूडेंट्स का Unacademy के प्लेटफॉर्म पर स्वागत करती हूँ। आप सभी का अभिनंदन करती हूँ, वंदन करती हूँ। कैसे हैं आप सभी और आप सभी की पढ़ाई कैसी चल रही है? घर में रहिए, खुश रहिए। और आप लोग न्यू ईयर कैसे मनाने वाले हैं मुझसे मुझे ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो हम लोग हमारा आज का सेशन स्टार्ट करते हैं। क्लास स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोग को बता देना चाहती हूँ कि मैंने M A B Ed Mumbai University से किया है, मास्टर ऑफ एजुकेशन मैं करंटली कर रही हूँ और मैं CTET paper one paper two qualified हूँ। मैं एबेकस ट्रेनर हूँ फ्रॉम लास्ट नाइन ईयर्स और मुझे टीचिंग एक्सपीरियंस नाइन्थ और टेंथ को पढ़ाने का फाइव इयर्स एंड अबव का है। क्षितिज, आज हम पढ़ेंगे Term 2 का क्षितिज भाग दो का फर्स्ट चैप्टर उत्साह उत्साह अट नहीं रही है। इन दोनों कविताओं का आज हम लोग यहाँ पर प्रश्न उत्तर करेंगे। ये है टेलीग्राम चैनल Unacademy का, क्लास नाइन्थ का ये है और ये मेरा है, तो आप यहाँ से कनेक्ट हो जाइए ताकि आप लोगों को जो भी डाउट होगा उसका यहाँ पर मैं आप लोग को सॉल्यूशन दे दूंगी। और जो भी हम लोग इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस करेंगे उसके कुछ मैं इम्पोर्टेंट जो क्वेश्चंस रहेंगे उनके पीडीएफ भी आप लोग के साथ यहाँ पर शेयर कर दिया करूँगी। अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो तब आप यहाँ पर अपने कंफर्ट जोन में पढ़ सकते हैं। अनलिमिटेड एक्सेस मिलता है आप सभी को। टॉप एजुकेटर्स ऑफ इंडिया आपको एक ही प्लेटफॉर्म पे पढ़ाते हैं। Regular doubt clearing session, full syllabus coverage, mentorship and guidance, study material दिया जाता है, प्रैक्टिस टेस्ट होते हैं, लाइव टेस्ट सीरीज होती है और ये सारे कोर्सेज आपके बैचेस में होते हैं। अगर प्लस सब्सक्रिप्शन आप लोग लेते हैं तो जितने लंबे ड्यूरेशन का आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं उतना ही आपको कम पेमेंट करना पड़ता है। पी टी ज़ीरो वन कोड है मेरा, यूज़ करिए, टेन परसेंट का डिस्काउंट अवेल करिए। उसके बाद अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो यहाँ पर आपको वन टू वन गाइडेंस दिया जाता है फ्रॉम टॉप एजुकेटर्स। यहाँ लाइव डाउट सॉल्विंग सेशंस है, वीकली रिपोर्ट दी जाती है, आपके पेरेंट कनेक्ट हो सकते हैं, स्टडी प्लानर दिया जाता है और ये सारा बेनिफिट आपको आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन में मिलता है। यहाँ पे जितने लंबे ड्यूरेशन का आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं उतना कम पेमेंट करना पड़ता है। पी टी ज़ीरो वन कोड है मेरा, यूज़ करिए, टेन परसेंट का डिस्काउंट अवेल करिए। आप सभी से, या अगर यहाँ पर नाइन्थ के बच्चे हैं तो या फिर नहीं हैं तो आप class 10 के बच्चे नाइन्थ वालों को बता दीजिएगा। लास्ट वीक में thirteen to eighteen December special class में सिर्फ और सिर्फ नाइन्थ स्टैंडर्ड की क्लास चली थी और उनके टाइम टेबल ये था। अगर उन्हें किसी भी तरह का डाउट है या उनकी क्लास छूट गई है तो इन क्लासेस को दे सकते हैं। मेरा कोड है पी टी ज़ीरो वन, यूज़ करिए क्लास को अनलॉक करने के लिए। और हम यहाँ पर स्टार्ट करते हैं हमारा अट नहीं रही है कोर्स ए का पाठ्य पुस्तक पाठ्य पुस्तक प्रश्नोत्तर। ठीक है, यहाँ से हम स्टार्ट करते हैं। ये होते हैं हमारे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी, उनका आज हम जीवन परिचय जानेंगे। जीवन परिचय हमने जान लिया है, बहुत बड़े लेखक थे वो और वो छायावादी कवि थे। छायावाद की एक खास विशेषता है अंतर्मन के भावों का बाहर की दुनिया से सामंजस्य बिठाना। कविता की किन पंक्तियों को पढ़कर ये धारणा पुष्ट होती है, लिखिए। तो कविता की जो कुछ पंक्तियां हैं जिन्हें पढ़कर ये धारणा पुष्ट होती है कि वह छायावाद की जो ये खास विशेषता है कि हमारे अंतर्मन के भाव को भाव को हम क्या करते हैं, बाहर की दुनिया के साथ हम एक कनेक्शन बिठा के और उसे प्रस्तुत करते हैं, तो उसी को यहाँ पर बताया गया। तो आभा फागुन की तन सट नहीं रही है और कहीं सांस लेते हो घर घर भर देते हो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, आंख हटाता हूँ तो हट नहीं रही है। ये क्वेश्चन है। उसके बाद कवि की आंख फागुन की सुंदरता से क्यों नहीं हट रही है, तो ये है आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। कवि की आंख फागुन की सुंदरता से इसलिए नहीं हट रही है क्योंकि फागुन बहुत मतवाला, मस्त और शोभाशाली है। तो ये आपका पहला पॉइंट है। सेकंड पॉइंट है, इस महीने की प्रकृति का सौंदर्य अत्यंत मनमोहक होता है। चारों ओर फैली हरियाली और खिले रंग बिरंगे फूल अपनी सुगंध से सबको मुग्ध कर देते हैं, इसलिए कवि की आंखें फागुन के की सुंदरता से मंत्रमुग्ध हैं। ठीक है, जो चाहकर भी वहां से हट नहीं नहीं हटती है। अब देखो ये वाला क्वेश्चन जो मैंने आप लोग को बताया ये इम्पोर्टेंट है, इसको मार्क कर लीजिएगा। सारे क्वेश्चंस आप सभी को पढ़ने हैं, लेकिन ये वाले क्वेश्चन थोड़ा और अच्छे से पढ़ने हैं, याद नहीं करना है, इनको समझना है। मेन पॉइंट्स याद कर लो और अपने ओन लैंग्वेज में इन्हें लिख दीजिएगा। तो पहले वाला क्वेश्चन भी आपका थ्री मार्क्स का आएगा, आ सकता है, और ये वाला क्वेश्चन भी आपका थ्री मार्क्स का ही आ सकता है। प्रस्तुत कविता में कवि ने प्रकृति की व्यापकता व्यापकता का वर्णन किन रूपों में किया है? तो कवि यहाँ पर जो सूर्यकांत त्रिपाठी जी निराला जी हैं, इन्होंने फागुन के सर्वव्यापक सौंदर्य और मादक रूप के प्रभाव को दर्शाया है। फागुन के सौंदर्य को असीम दिखाया है, उसे हर जगह। तो यहाँ पर पहला पॉइंट क्या है? सर्वव्यापक सौंदर्य और मादक रूप के प्रभाव को दर्शाया है। दूसरा है कि सौंदर्य को असीम दिखाया है, उसे हर जगह छलकता हुआ दिखाया है। ठीक है, घर घर में फैला हुआ दिखाया है। फोर्थ पॉइंट, घर घर, यहाँ घर घर भर देते हुए मैं फूलों की शोभा की ओर संकेत किया। लोग अपने घर में प्लांट लगाते हैं ना, रोज लगाते हैं, लिली लगाते हैं, उसी को बताया। और मन में उठी खुशियों की और भी।
उड़ने को पर पर कर, करना भी ऐसा सांकेतिक प्रयोग है। ये यह पक्षियों की उड़ान पर भी लागू होता है और यह मन की उमंग पर भी। सौंदर्य से आंख न हटा पाना भी उसके विस्तार की झलक देता है। ठीक है, क्लियर है इतना? अब देखो, <clears throat> फागुन में ऐसा क्या होता है जो बाकी ऋतुओं से भिन्न है? ये आपका टू मार्क्स के लिए पूछा जा सकता है। फागुन बाकी ऋतुओं से निम्नलिखित प्रकार से भिन्न है। इस समय प्रकृति की शोभा अपने चरम पर होती है। पेड़ पौधे नए पत्तों, फल और फूलों से लद जाते हैं। ठीक है, हवा सुगंधित हो उठती है, फूल खिलते हैं तो उनकी खुशबू हवा में फैल जाती है। आकाश स्वच्छ होता है, बाग बगीचों और पक्षियों में उल्लास भी भर जाता है। क्लियर है? अब देखो, इन कविताओं के आधार पर निराला के काव्य शैली की विशेषता बताइए। तो बेसिकली आपको काव्य शैली की विशेषता पूछा गया। अगर ये थ्री मार्क्स का आएगा तो ये पूरा आंसर लिखना है, और अगर ये टू मार्क्स का आता है तो इसके कुछ पॉइंट लिखने पड़ेंगे आपको। जैसे कि यहाँ पर महाकवि, इन्हें महाकवि कहा जाता है, किसको? सूर्यकांत त्रिपाठी जी को। ये कौन से कवि थे? छायावाद के प्रमुख कवि माने जाते हैं। और छायावाद की प्रमुख विशेषता है कि प्रकृति चित्रण और प्राकृतिक उपादानों का मानवीकरण। ठीक है, और उत्साह अट नहीं, उत्साह और अट नहीं रही है, दोनों ही कविताओं में प्राकृतिक उपादानों का चित्रण और मानवीकरण हुआ है। काव्य के दो पक्ष हुआ करते हैं, ठीक है, अनुभ अनुभूति पक्ष और अभिव्यक्ति पक्ष, अर्थात भाव पक्ष और शिल्प पक्ष, ये दोनों इसमें देखे गया। तो अगर आपके टू मार्क्स के लिए आता है तो आप उसमें लिखोगे प्रकृति चित्रण है और ये प्राकृतिक चित्रण है, प्राकृतिक उपादानों का मानवीकरण है, अगर ये टू मार्क्स का आता है। और दूसरा आप लिखोगे कि अनुभूति पक्ष है और अभिव्यक्ति पक्ष, अर्थात भाव पक्ष और शिल्प पक्ष, ये चार पॉइंट आपको लिख देने हैं अगर आपका टू मार्क्स के लिए क्वेश्चन आता है। ठीक है, for two marks you have to write first point and second point, आपको लिख देना। थ्री मार्क्स का आएगा तो आपको पूरा लिखना पड़ेगा। इस दृष्टि इस दृष्टि से दोनों कविताएं क्या है? सराहनीय है, मतलब सराहनीय है, बहुत इन्हें आपको क्या देना पड़ेगा, इम्पोर्टेंस है, आप इसको तारीफ के काबिल है ये कविताएं। छायावाद की अन्य विशेषताएं जैसे गे गेयता छाया, प्रभावमयता, अलंकार योजना, संगीत आत्मा आदि इसमें क्या है, विद्यमान है। अगर टू मार्क्स का रहा तो इसे भी लिखना है, नहीं तो थ्री मार्क्स में तो आपको पूरा लिखना है। निराला जी की भाषा एक और जहाँ संस्कृत निष्ठ है, समासिक और अलंकार है, वहीं दूसरी ओर ठेठ ग्रामीण शब्द का भी प्रयोग भी पठनीय है।
अतुकांत मतलब तुकांत शैली में रचित राइमिंग वर्ड्स, ठीक है, कविताओं में क्रांति का स्वर मादकता एवं मोहकता की भरी है। सरल भाषा सहज सुबोध और प्रभावमयी है, ठीक है। तो ये वाले क्वेश्चन यहाँ तक आपके थ्री मार्क्स तक के पूछे जा सकते हैं। अब जो मैं आप लोगों को क्वेश्चन आंसर्स बताऊंगी ये टू मार्क्स के रहेंगे, जिन्हें हम शॉर्ट आंसर्स भी कहते हैं। कविता का शीर्षक उत्साह क्यों रखा गया? देखो ये इंपॉर्टेंट है, ये वाला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। उत्साह शीर्षक क्यों रखा गया? तो अब देखो आप, कविता, कवि ने कविता का शीर्षक उत्साह इसलिए रखा है क्योंकि कवि बादलों के माध्यम से क्रांति और बदलाव लाना चाहते हैं। वे बादलों से गर्जना के लिए कहते हैं। एक और बादलों के गर्जन में उत्साह समाया है तो दूसरी ओर लोगों में उत्साह का संचार करने करके क्रांति के लिए तैयार करना है। अब देखो कविता में बादल किन किन अर्थों की ओर संकेत करता है? तो कवि ने बच्चों की मुस्कान के सौंदर्य को निम्नलिखित बिंबों के माध्यम से समझाया है। बच्चे की मुस्कान कैसी रहती है? से मातृक में भी जान, माँ में भी जान आ जाती है। मृतक, मृतक मतलब जो मरा हुआ इंसान है उसमें भी आपके क्या आ जाती है, जान आ जाती है। यूं लगता है मानो झोपड़ी में कमल के फूल खिल उठे हों, यूं लगता है मानो चट्टाने पिघल कर जलधारा बन गई हों, यूं लगता है मानो बबुल के, बबुल से शेफालिका के फूल झड़ने लगे हों। तो ये सारी चीजें आपको लिख देना है, ठीक है। अब देखो शब्दों का ऐसा प्रयोग जिससे कविता के किसी खास भाव या दृश्य के ध्वन्यात्मक प्रभाव पैदा कर हो, नाद सौंदर्य कहलाता है। उत्साह कविता जिसमें से ध्वनि में सुंदरता हो, ठीक है, ध्वनि से जिसमें कि प्रभाव पैदा हो उसे क्या कहते हैं, नाद सौंदर्य। अब कविता में ऐसे कौन से शब्द हैं जिनमें नाद सौंदर्य मौजूद है? तो इसमें है बादल गरजो, घेर घेर घोर गगन धराधर ओ, ठीक है। अब देखो यहाँ पर नेक्स्ट क्वेश्चन, जैसे बादल उमड़ घुमड़ कर बारिश करते हैं वैसे ही कवि के अंतर्मन में भी भावों के बादल उमड़ घुमड़ कर कविता के रूप में अभिव्यक्त होते हैं। ऐसे ही किसी प्राकृतिक सौंदर्य को देखकर अपने उमड़ते भावों को कविता में उतारिए। अब देखो ऊपर देखो आसमान में किसके रंग बिखेर बिखेरा काला, सूरज जाने कहाँ छिप गया, खो गया उसका कहीं उजाला, देख गगन का काला चेहरा।
लगा बहाने गगन बनाने, ज्यों बिजली ने आँख दिखाई। यहाँ पर कौन सा अलंकार है? यहाँ पर उत्प्रेक्षा अलंकार है। ज्यों आ गया, कुछ वसुधा में आन समाया, वह लाई थाल में पानी, उसका मुँह धुलवाया। थोड़ा पानी आसमान में, बाकी सब धरती पर आया। कुछ टपका फूलों पर जाकर, कुछ ने चातक की प्यास बुझाया। कुछ तालों, कुछ फ़सलों तक। ठीक है, ये आपका आंसर होता है। फिर नेक्स्ट ये वाला क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है। कवि ने क्रांति लाने के लिए किसका आवाहन किया है और क्यों? तो कवि ने क्रांति लाने के लिए मतलब बारिश लाने के लिए, जो गर्मी से लोग तड़पड़ा रहे हैं उनको शांति देने के लिए, प्रकृति पूरी तरफ तड़प गई है गर्मी से, तो उसके लिए उन्होंने किसका आह्वान किया है? बादलों का। कवि का मानना है कि बादल कैसे हैं? क्रांति दूत हैं। उनके अंदर घोर गर्जना की शक्ति है जो लोगों को जागरूक करने में सक्षम है। इसके अलावा बादलों के हृदय में बिजली छिपी है। फिर है कवि युवा कवियों से क्या आवाहन करता है? तो कवि युवा कवियों से आवाहन करता है कि वे प्रेम और सौंदर्य की कविताओं की रचना न करके लोगों में जोश और उमंग भरने वाली कविताओं की रचना करें, जो लोगों पर ब्रज सा असर करे और लोग क्रांति के लिए तैयार हो सकें। अब देखो, कवि ने नवजीवन का प्रयोग बादलों के लिए बादलों के लिए भी किया है, स्पष्ट कीजिए। देखो, इसके जो पहले वाला क्वेश्चन था ये आपका टू मार्क्स के लिए पूछा जाएगा। अभी इस ये वाला क्वेश्चन जो है, कवि ने नवजीवन का प्रयोग किस प्रयोग बादलों के लिए भी किया है, स्पष्ट कीजिए। ये इंपॉर्टेंट है और ये आपका टू मार्क्स के लिए। तो कवि बादलों को कल्याणकारी मानता है। बादल विविध रूपों में जन कल्याण करते हैं। वे अपनी वर्षा से लोगों की बेचैनी दूर करते हैं और तपती धरती को ताप शीतल, जो गर्मी है उसे क्या करते हैं, शीतलता प्रदान कर देते हैं और मुरझाई सी धरती में क्या डाल देते हैं, जीवन दे देते हैं। वे धरती पर फसल उगाने योग्य बनाकर फस धरती को कैसा बना देते हैं, फसल उगाने के योग्य बनाकर लोगों में नवजीवन का संचार करते हैं। क्योंकि गर्मी में तो सब कुछ सूख जाता है ना, पूरी प्रकृति सूख जाती है, जमीन सूख जाता है, तो बारिश क्या करते हैं, इन सब में नया जीवन दे देते हैं। ठीक है, अब देखो, बादल आने से पूर्व प्राणियों की मनोदशा का चित्रण कीजिए। तो जब आस जब तक आसमान में बादलों का आगमन नहीं हुआ था, गर्मी अपने चरम सीमा पर थी, मतलब गर्मी बहुत ज्यादा थी, बारिश आ नहीं रहे थे, पूरी प्रकृति बेचैन है, लोग बेचैन है, बच्चे बेचैन हैं, जानवर पशु पक्षी सभी बेचैन है। तो गर्मी क्या थी, एकदम चरम सीमा पर थी, बहुत तेज गर्मी पड़ रही थी और बादलों का आगमन अभी तक नहीं हुआ था। इससे लोग बेचैन और परेशान और क्या थे, उदास थे। उन्हें कभी कहीं भी चैन नहीं था।
गर्मी ने उनका जीना क्या कर दिया था? दूभर कर दिया था, मतलब मुश्किल कर दिया था। उनके मन, उनका मन कहीं भी नहीं लग रहा था। तो ये आप लोगों का टू मार्क्स का क्वेश्चन है। इसमें क्या क्वेश्चन है कि बादलों से आने से पूर्व, या यहाँ पर बादल रहा या फिर वर्षा आने के पूर्व, ठीक है, ये दोनों में से कोई भी एक रहा तो आप यही वाला आंसर लिखेंगे, ठीक है। अब देखो, कवि निराला बादलों में क्या-क्या संभावनाएं देखते हैं, तो ये आपका इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। अब देखो, कवि बादलों, कवि निराला बादलों में निम्नलिखित संभावनाएं देखते हैं। कौन-कौन सी है? बादल लोगों को क्रांति लाने योग्य बनाने में समर्थ है। बादल धरती और धरती के प्राणियों दोनों को नवजीवन प्रदान करते हैं। बादल धरती और लोगों का ताप हर कर शीतलता प्रदान करते हैं, ठीक है, ये आपको लिख देना है। कवि ने बादलों को किन-किन विशेषणों का प्रयोग किया है? देखो, इस तरह के संभावना क्या-क्या है, विशेषण क्या-क्या है, हेडिंग शीर्षक क्यों दिया गया है, जो इस तरह के क्वेश्चन है ना, ये वैल्यू बेस्ड क्वेश्चन है। ये पूरे जो आपकी कविता है उसका या तो सारांश पूछेंगे, विशेषण पूछेंगे, या फिर आपको शीर्षक क्यों दिया, इस तरह के जब क्वेश्चंस आ जाए ना, समझो पक्का आएंगे। इसी तरह के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। ये आपको इस पार्ट से क्या संदेश मिलता है, इस कविता से आपको क्या सीख मिलती है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो कवि ने बादलों को अज्ञात दिशा के घन और नवजीवन वाले जैसे विशेषण का प्रयोग किया है। कवि उन्हें अज्ञात दिशा के घन इसलिए कहा है क्योंकि बादल किस दिशा से आकर आकाश में छा गए पता नहीं। इसके अलावा वे धरती और प्राणियों को नवजीवन देते हैं। अब देखो, कहीं सांस लेते हो ऐसा कवि ने किसके लिए कहा है और क्यों, अथवा कवि ने फागुन का मानवीकरण कैसे किया है, ये इंपॉर्टेंट है। तो फागुन महीने में तेज हवाएं चलती हैं जिनसे पत्तियों की सरसराहट के बीच साए साए की आवाज आती है। इसे सुनकर ऐसा लगता है मानो फागुन सांस ले रहा है। कवि इन हवाओं में फागुन के सांस लेने की कल्पना कर रहा है। इस तरह से, इस तरह कवि ने फागुन का मानवीकरण किया है। क्लियर है? ओके। अब देखो, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो। देखो यहाँ पर कौन सा अलंकार है, ये छोटा छोटा चीज है लेकिन आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। पुनरुक्ति, प्रकाश अलंकार। जब आप लोग चीजों को पढ़ोगे ना और उनको उन चीजों से कनेक्ट करोगे जो कि इम्पोर्टेंट है, पूछी जाती है, अलंकार हो गए, रस हो गए, ठीक है, समास हो गया, इनको नॉर्मल चीजों से भी कनेक्ट करो तो आप लोग को जल्दी समझ में आएगा और हमेशा के लिए वो याद रह जाएगा। आलोक में बताइए कि फागुन लोगों के मन को किस तरह से प्रभावित करता है? तो उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, उससे ज्ञात होता है, इससे ये समझ में आता है कि फागुन में चारों ओर इस तरह सौंदर्य फैल जाता है कि वातावरण कैसा हो जा रहा है, मनोरम बन गया जाता है, बहुत सुंदर रंग बिरंगे फूलों के खुशबू से हवा की मादकता क्या होती है, घुल जाती है। ऐसे में लोगों का मन कल्पना में खोकर उड़ान भरने लगता है। ठीक है, इतना क्लियर है आप लोगों को? तो ये क्वेश्चन आप लोगों का कितने मार्क्स का आएगा? टू मार्क्स का आएगा, टू मार्क्स का आएगा। उसके बाद अट नहीं रही है कविता के आधार पर फागुन में उमड़े प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। तो यहाँ पर क्या आएगा? फागुन का सौंदर्य अन्य ऋतुओं और महीनों से बढ़कर क्या होता है, से बढ़कर होता है। इस प्रकार चारों ओर क्या छा जाती है, हरियाली छा जाती है। खेतों में कुछ फसलें पकने को तैयार होती हैं, सरसों के पीले फूलों की चादर बिछ जाती है, लताएं और डालियां रंग बिरंगे फूलों से सज जाती हैं। प्राणियों का मन उल्लासमय हुआ जाता है। ऐसा लगता है कि इस महीने में प्राकृतिक सौंदर्य छलक उठा है। तो ये फर्स्ट है, ये सेकंड, फिर थर्ड, फिर आपका ये फोर्थ पॉइंट, ये फिफ्थ पॉइंट और ये आपका सिक्स पॉइंट। ठीक है, क्लियर है? तो इसे याद रखिए आप लोग और पॉइंट्स याद रखो बस, और उसके बाद उस आंसर को अपने ओन वर्ड्स में अपने लिख दो। अब देखो, अट नहीं रही है कविता के आधार पर फागुन में उमड़े प्राकृतिक सौंदर्य का वर्णन अपने शब्दों में कीजिए। अब देखो, फागुन का सौंदर्य कैसा है। अच्छा, ये क्वेश्चन हमारा रिपीट हो गया लग रहा है, ओके नो प्रॉब्लम। देखो, अब देखो, अट नहीं रही है कविता का प्रतिपाद्य, सार या फिर संदेश अपने शब्दों में लिखो। इस तरह के क्वेश्चंस आएंगे आप लोग के, जहाँ पे प्रतिपाद्य रहेगा, सार रहेगा, संदेश रहेगा, किस चीज से विशेषण की गई है, दी किस चीज की विशेषता दी गई, विशेषण दी गई है, किस चीज से तुलना की गई है, ठीक है। फिर आपका शीर्षक क्या है, ऐसा शीर्षक क्यों रखा गया है, आप इस पाठ से आपको क्या सीख मिलती है, ये सारी चीजें, ऐसे क्वेश्चंस आपसे पूछे जाते हैं। तो अट नहीं रही कविता में फागुन महीने के सौंदर्य का वर्णन है। पहला, इस महीने में प्राकृतिक सौंदर्य कहीं भी नहीं समा पा रहा है, समा रहा है और धरती पर बाहर बिखर गया है। इस महीने सुगंधित हवाएं वातावरण को क्या कर रही हैं, महका रही हैं। पेड़ों पर आए लाल हरे पत्ते, फूलों से यह सौंदर्य क्या हो गया है, और भी बढ़ गया है। इसमें, इससे मन में उमंगे उड़ान भरने लगी है। क्लियर है इतना समझ में आ गया? अब देखो, अभी देखो इस पाठ का उद्देश्य क्या है, संदेश क्या है, ये भी पूछा जा सकता है, तो आपको ये भी पढ़ना है। तो ये कैसी कविता है? प्रतीकात्मक कविता है और इसमें बादल को उत्साह के प्रतीक रूप में प्रकट किया गया है। कवि बादल से निवेदन करता है कि वे सारे गगन को घेर कर छा लें। बच्चों वह बच्चों के घुंघराले केशों सा आकाश में क्या हो गया है, फैल गया है। किसी संघर्षशील कवि के समान जन जीवन में नया उत्साह भर दे। वह विद्युत शक्ति, देखो विद्युत शक्ति, संघर्षशील कवि, सारे गगन को घेर दे, बच्चों के घुंघराले केशों सा आकाश, ठीक है, प्रतीकात्मक कविता है, उत्साह के प्रतीक रूप में प्रकट किया गया है। तो ये सारे आपकी क्या है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं, इनको आपको कैच करना है और इनको पकड़कर और आंसर आपको लिख देना है, ठीक है। समाज में गरजे बरसे और जोश का संचार करें। जब सारा संसार पीड़ा और ताप से दुखी हो, तब लोग व्याकुल और अनमने होते हैं। तब ये बादल शीतल जल धारा, जल की धारा बनकर जीवन को क्या देती है, शांति देती है, ठीक है। ये आपको पॉइंट याद रखना है। फिर देखो, उत्साह कविता के आधार पर निराला की कविता की दो प्रमुख विशेषताएं लिखिए। तो दो प्रमुख विशेषताएं क्या है? एक तो प्रकृति का मानवीकरण और एक ओजस्वी भाषा। और उत्साह बादल में मानव, उत्साह में बादल को मानव के रूप से संबोधित किया गया है, बादल को गरजने के लिए प्रेरित किया गया है। इस कविता की भाषा में क्या है? जोश है, उमंग है, उत्साह क्या क्या है, ये कूट कूट कर भरा हुआ है। लोगों को एक संदेश दिया जा रहा है कि आपके अंदर पौरुष, जोश, उमंग की भावना हमेशा होनी चाहिए, ताकि आप अपने देश में जहां आप रह रहे हैं, अपने जनजीवन में, अपने लोगों के बीच में एक क्रांति लेकर आए, ठीक है। अब देखो, उत्साह कविता में नवजीवन वाले किसे कहा गया है और क्यों? तो नवजीवन वाले विशेषण दो शब्दों के साथ लगा है, एक है बादलों के साथ और दूसरा है कवि के साथ। बादलों को नया जीवन लाने के लिए कहा गया है क्योंकि वे, वे वर्षा करके मुरझाई सी धरती में क्या कर देते हैं, जान फूंक देते हैं, जीवन डाल देते हैं। वे धरती को क्या करते हैं, उपजाऊ कर देते हैं। आपने देखा होगा गर्मी के समय में हर तरफ क्या होता है, बंजर होता है, सब जगह ब्राउन ब्राउन नजर आता है। क्यों? क्योंकि हर जगह के पेड़ पौधे सूख जाते हैं, हरियाली कहीं नहीं रहती है, पेड़ सूख जाते हैं, मुरझा जाते हैं, घास फूस ये सब क्या होता है, पशु पक्षी के चेहरे पर अगर आपने देखा होगा तो उनको बारिश ही रहता है, खुशबू जीवन चाहिए रहता है, जो कि बा, बारिश के नहीं होने से और गर्मी तेज होने से वो व्याकुल हो जाते हैं। तो जब बारिश आता है तो क्या होता है, पूरी प्रकृति में नवजीवन ला देता है, क्योंकि वर्षा से जो धरती एकदम से सूख सी गई है, बंजर सी हो गई है, वो पूरी गीली हो जाती है। उसमें से आपने देखा है भीनी भीनी खुशबू आती है, दिल होता है कि उसे उठा के खा लें हम। और धरती को क्या बना देते हैं, उपजाऊ बना देते हैं, मुक्ति से, गर्मी से हमें मुक्ति मिलती है। अब देखो, ये तो बादलों से कहा, बादलों से ही एक्सपेक्टेशन ये है, वहां से हमको ये मिलता है। अब कवि को नवजीवन वाले क्यों कहा गया है? क्योंकि वह उत्साह का संचार करके निराश हताश लोगों के जीवन में नई उमंग भर देता है। अब देखिए, बादलों के लिए नवजीवन विशेषण का प्रयोग किस संदर्भ में किया गया है? क्योंकि वे वर्षा करके धरती पर नई फसलें, नए रंग, नई सुगंध और क्या नए उत्साह का संचार करते हैं। क्लियर है इतना आप सभी को? ये आप लोगों का टू मार्क्स के लिए क्वेश्चन आएगा। क्लियर? अब देखो, उत्साह गीत में बादलों को किस आकांक्षा को पूरा करने वाला बताया है? कवि ने उत्साह गीत में बादलों को किस आकांक्षा को पूरा करने का वाला बताया है? तो यहाँ पे जो जन जन की व्याकुलता है उसे दूर करने के लिए बताया है। ठीक है, वे गर्मी की तपन से दुखी लोगों को जल बरसाकर शांत कर देते हैं। क्लियर हो रहा है इतना? उम्मीद करती हूँ कि आप सभी को इतना समझ में आ रहा होगा अच्छे से। ये क्वेश्चंस आपके टू मार्क्स के रहेंगे। जितने भी मैं आप लोगों को लघु प्रश्न बता रही हूँ ये सारे आपके टू मार्क्स के लिए आएंगे। ठीक है, टू मार्क्स के लिए आपको कैसे लिखना है, जैसे कि आप लोगों से पूछ लिया जाए कि कवि ने उत्साह गीत में बादलों की आकांक्षा किस आकांक्षा को पूरा करने वाला होता है, तो आपको इसमें ये नहीं लिखना है कि जो उत्साह कविता है ये किसने लिखी है, उत्साह का सारांश आप लिख दो और आपको लगे कि आपको फुल पेज आंसर लिख दोगे तो पूरे मार्क्स मिलेंगे, ऐसा नहीं है। ठीक है, आपको कहानी नहीं लिखना है टू मार्क्स के लिए, टू द पॉइंट आंसर लिखना है, टू द पॉइंट. अभी जैसे इसमें क्वेश्चन है तो जन जल की कवि ने बादलों को जन जन की व्याकुलता दूर करने वाला बताया है, एक पॉइंट आपका ये है। और दूसरा पॉइंट है वे गर्मी की तपन से दुखी लोगों को जल बरसाकर शांत कर देना चाहते हैं। बस इतना ही आपको लिखना है, इससे ज्यादा आपको लिखने की जरूरत नहीं है, एक्स्ट्रा मार्क्स नहीं मिलेगा, आपका टाइम वेस्ट होगा। कवि ने उत्साह कविता बादलों को क्यों संबोधित की है? तो यहाँ पर क्या है, बादल क्या है, कवि बादलों को क्रांति का प्रतीक मानते हैं। गर्मी के बाद एक शीतलता प्रदान कर जो होती है वो क्या है, एक क्रांति ही तो है। आज आजादी के लिए हम पहले हम गुलाम थे, हमने क्रांति की, उसके बाद हमें क्या मिल गया, आजादी तो मिला हमें। ठीक है, तो वैसे ही बादलों को क्या समझा गया, क्रांति का प्रतीक समझा गया।
बादल ही पीड़ित जन को शीतलता प्रदान करते हैं, उन्हें शांति प्रदान करते हैं। ठीक है, अब देखो कवि निराला के अनुसार बादल में क्या संभावनाएं छिपी हैं? तो कवि निराला जो है उनके अनुसार बादलों में कौन सी संभावना छिपी हुई है? तो ये भी बहुत आसान है। कवि निराला के अनुसार बादल में जनजीवन देने की और शीतलता प्रदान करने की संभावना छिपी है। ठीक है, उसके बाद देखो कवि उत्साह, कवि उत्साह कवि उत्साह कविता में बादलों के लिए क्या आवाहन करता है? तो कवि बादलों से आवाहन करता है, तुम गरजो और धरती के ताप पर बरस पड़ो, तुम दुखी लोगों को शीतलता प्रदान करो, मुरझाए हुए जीवन में नई आशा का संचार करो। ठीक है, अब देखो उड़न को, उड़ने को नभ में तुम पर पर कर देते हो, इससे कवि क्या कहना चाहते हैं? इसी से रिलेटेड एक और क्वेश्चन आया था। तो यहाँ पर कवि बोलते हैं कि हे फागुन, तुम्हारे आते ही वृक्षों पर क्या आ गए हैं? नई नई हरी हरी पत्तियां आ गई हैं, फूल आ गए हैं। ठीक है, और जो कि जो नए पत्ते हैं वो उड़ने को क्या कर रहे हैं? फड़फड़ा रहे हैं। सब ओर मस्त हमस्त हवाएं चलने लगी हैं, जिससे चारों ओर खुशहाली छा गई है। आप लोगों ने देखा होगा गर्मी के बाद जैसी पहली बारिश होती है ना, हर जगह सब शांत हो जाता है। तो वो क्या है? मैजिक ही तो है, क्रांति ही तो है। ठीक है, और मौसम कैसा हो जाता है? एकदम सुहाना हो जाता है। ऐसा मौसम होता है कि आप अपने फोटो, अब जब आप कैमरा लेके जाते हो फोटो क्लिक करने के लिए, तो वो वो चीज उसमें नहीं क्लिक होती है। आप उस प्रकृति को उस समय महसूस कर सकते हो, उसे महसूस कर, वो भाव आ जाते हैं। ठीक है, कि हमें उसको आप महसूस कर सकते हो, लेकिन आप उसे कैप्चर नहीं कर सकते। इतना सुंदर दृश्य होता है हमारी प्रकृति का। ठीक है, तो उसी चीज को यहाँ पर बताया गया है। और देखो, अगर आपको आंसर नहीं आया ना एग्जाम में इस टॉपिक से रिलेटेड, तो बस महसूस कर लेना कि जब बारिश आती है, गर्मी जाती है, तब हम, तब आपको कैसे कैसे नज़ारे देखने को मिलते हैं। यकीन मानिए, आपका जो टेक्स्ट बुक में आंसर दिया हुआ है, जो मैं आपको आंसर बता रही हूँ, इससे अच्छा आप आंसर लिख कर आएंगे। ठीक है, तो अट नहीं रही है कविता के आधार पर फागुन की मस्ती का वर्णन कीजिए। तो फागुन की मस्ती का और शोभा का वर्णन हुआ है। फागुन में कहीं सुगंधित हवाएं हैं, कहीं फूलों की शोभा है, कहीं पक्षियों के उन्मुक्त उड़ाने हैं, कहीं वृक्षों पर रंग बिरंगे फूल पत्ते उग आए हैं। सब जगह मानो शोभा ही शोभा दिखाई बिखरी हुई है। फागुन की मस्ती क्या है, संभाले नहीं संभल रही। अब देखो, फागुन की मस्ती का मानव मन पर क्या प्रभाव दिखाई देता है? तो इतनी अधिक रंगीन और अधिक इतनी मस्ती जो है वो इतनी अधिक और रंगीन है कि मानव मन इससे उत्फुल्ल और प्रसन्न दिखाई देता है। मतलब उन्हें खुद समझ नहीं आता है कि हम हम कितना खुश हो जाएं, ठीक है। इतने सुंदर नेचर देख के हमको ऐसा लगता है कि बस इस प्रकृति में हम खो जाएं, ठीक है। हम चाहते हैं कि वहां से अपनी नज़र हटा लें, कहीं घूमने गए तो हम चाहते हैं कि हम कुछ और देख लें, ठीक है। लेकिन घर चले, घर तो आने का मन ही नहीं होता। हम चाहते हैं कि वहीं पर हम बस जाएं, इस नेचर को अपने साथ डब्बे में बंद करके अपने साथ कैसे घर ले जाएं, ताकि हम सालों साल इसे हर महीने हर रोज हम इस प्रकृति को निहारते रहें। लेकिन ऐसा होता है क्या? नहीं होता। तो इसके कारण वह अपने मन को भरा और भरा भरा और संतुष्ट पाता है। उसके मन में भी आकाश में उड़ने की उमंग उठती है। आपको लगता है ना कितना सुंदर मौसम है, काश हमारे भी पंख लग जाते, हम भी आकाश में उड़ के घूम आते पक्षियों के जैसे। वह सौंदर्य से इतना प्रभावित है कि अपनी आंखें बंद ही नहीं करना चाहता, ठीक है। वह उस सौंदर्य को हमेशा हमेशा के लिए अपनी आंखों में कैप्चर कर लेना चाहता है, उसको समा लेना चाहता है। लेकिन ऐसा हो पाता है? नहीं हो पाता ना। बस आपके पास यादें रहती है कि अरे हम गए थे, कितना सुंदर जगह था, वो आप फील करते हो, ठीक है। उसको आप फोटो में भी खींचोगे ना, कैप्चर नहीं कर पाओगे, वो वो सीन वैसा रहता है, ठीक है। हमारी नेचर वैसी है। चलो फिर है उत्साह कविता में कवि ने नई कविता करने वाले कवियों के लिए किस संबोधन का प्रयोग किया है? तो यहाँ पर कौन से संबोधन का प्रयोग किया है? नवजीवन वाले, ठीक है। तो कवि कविता में कवि ने नई कविता करने वाले कवियों के लिए कौन सा संबोधन, कौन सा उन्हें डेजिग्नेशन दिया है या अवधि दी, उपाधि दी है, ठीक है। तो जैसे हम लोग नाम क्या लगा देते हैं ना, मिस्टर या फिर सर, है ना, मैडम, तो वैसे ही क्या दिया है? तो वो लोग क्या कहते हैं, नव जीवन वाले, नए नया जीवन देने वाले, लोगों में एक नई जीवन का संचार करने वाले, क्रांति लाने वाले, खुशी लाने वाले, इस तरह का उन्होंने उपाधि दी है। अब देखो कवि ने बादल को क्या क्या कहा है और क्यों? तो कवि ने बादल को विद्युत छवि वाला व्रज वज्र कहा है, ठीक है, वज्र युक्त कहा है। ये फर्स्ट पॉइंट। वह चाहता है कि बादल सारे गगन को घेर ले और गरज गरज कर बरसे, क्योंकि धरती और आकाश की व्याकुलता गर्मी को क्या करती है, शांत करना चाहती है, ठीक है। क्लियर हो गया। तो ये सारे क्वेश्चंस आपके किस में आएंगे, टू टू मार्क्स में आएंगे। और ये आपका लास्ट क्वेश्चन है, उत्साह कविता के आधार पर निराला की कविता की दो प्रमुख विशेषताएं बताओ। तो दो प्रमुख विशेषताएं क्या है, एक तो प्रकृति का मानवीकरण और ओजस्वी भाषा, मतलब जिसको पढ़ने से हमें जोश आ जाए, उसमें तेज हो, ठीक है।
उत्साह बादल में को मानव के रूप में संबोधित किया गया है। बादल को गरजने के लिए प्रेरित किया गया है। इस कविता की भाषा में जोश, उमंग और उत्साह क्या है, कूट कूट कर भरा हुआ है। ठीक है, तो ये आपको ध्यान पढ़ लेना है अच्छे से। तो क्लास कैसी लगी, क्वेश्चंस कैसे लगे, यकीन मानिए अगर आप इतना पढ़ लेते हो तो आपको इस चैप्टर से, इस चैप्टर के इन क्वेश्चन में से बाहर कुछ नहीं पूछा जाएगा, चाहे वो थ्री मार्क्स हो, चाहे वो टू मार्क्स हो, वन वन मार्क्स क्वेश्चंस के लिए और चैप्टर को थरो करने के लिए मैं आप सभी को इसके एमसीक्यू टाइम टाइम पर करवाते रहूंगी जब तक कि आपके एग्जाम नहीं होते। उससे और आपको क्लैरिटी मिलेगी। इन क्वेश्चन का भी मैं रिवीजन कराऊंगी तो आप लोगों का ये चैप्टर बहुत अच्छे से तैयार हो जाएगा। ऐसे ही हम सारे चैप्टर्स को पढ़ेंगे, ठीक है। अब देखिए ये दो बैचेस स्टार्ट हो रहे हैं क्लास टेंथ के, एक स्टार्ट हो रहा है ट्वेल्थ दिसंबर, थर्टीन दिसंबर से और एक स्टार्ट हो जाएगा ट्वेंटी दिसंबर से। थर्टीन दिसंबर वाला तो ऑलमोस्ट स्टार्ट हो चुका है, ट्वेंटी दिसंबर वाला स्टार्ट हो रहा है आज ही के दिन से, तो आप इसको ज्वाइन कर लो, सब्सक्रिप्शन लेके पढ़िए। अगर आप किसी को नाइन्थ, कोई आपका फ्रेंड है, आपका कज़न है, भाई बहन है जो कि नाइन्थ में है और उनको आ, उनसे आप बोलिए कि हर संडे को इलेवन ए एम, ठीक है, आ, क्या होता है, ये टेस्ट होता है जो कि फ्री है, इसमें आपको कोई चार्जेस नहीं लगते। अगर आप जीत जाते हो तो आपको वन करोड़ रुपीस का स्कॉलरशिप मिलता है और फर्स्ट ट्वेंटी फाइव रैंकर्स को मेरिट सर्टिफिकेट ऑफ मेरिट दी, मेरिट दिए जाते हैं। जो बच्चे मेरिट में आते हैं उन्हें सर्टिफिकेट दिया जाता है। अगर आप प्लस सब्सक्रिप्शन लेते हो सिक्स टू ट्वेल्थ का, अगर आपने ट्वेल्व मंथ का सब्सक्रिप्शन लिया है तो आपको फोर मंथ का <clears throat> सब्सक्रिप्शन एब्सोल्युटली फ्री मिलता है। टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है किसी भी ड्यूरेशन का आप लीजिए, उसके सब्सक्रिप्शन लीजिए। पी टी जीरो वन कोड है मेरा, यूज़ करिए, टेन परसेंट का डिस्काउंट अवेल करिए। लेकिन this offer is valid only for first five hundred subscribers. अगर आप आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन लेते हैं ट्वेल्व मंथ का या फिर ट्वेल्व मंथ से ऊपर का लेते हो तब आपको फोर मंथ का सब्सक्रिप्शन एब्सोल्युटली फ्री मिलता है, फ्लैट टेन परसेंट डिस्काउंट मिलता है आपको और ये ऑफर वैलिड है फॉर फर्स्ट फाइव हंड्रेड सब्सक्राइबर्स। अगर आपको लगता है कि यहाँ पर कोई कंटेंट, कोई क्वेश्चंस, कोई आंसर गलत है तो आप उसकी रिपोर्ट कर सकते हैं। अगर आपका हमारी टीम उसे वेरीफाई करती है और अगर लग, टीम को लगता है कि आप सही हैं तो आप प्राइज़ के भी हकदार होते हैं। क्लास कैसी लगी आप सभी को कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। इस चैनल को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा और सब्सक्राइब कर दीजिएगा। ओके, टिल देन हम मिलते हैं हम अगली क्लास में। टिल देन टेक केयर और इन क्वेश्चंस को पढ़ लीजिएगा अच्छे से। Till then take care, see you all in the next class. और जाते जाते बोल के जाइए, लेट्स क्रैक इट।